N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छे की भुगोल की पाठे पुस्तक, पृत्वी हमारा आवास। प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ दो, ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर। पिछले अध्याय में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृत्वी गोलाकार नहीं है। यह उत्तर एवं दक्षन धुर्वो पर थोड़ी चप्टी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। क्या आप कलपना कर सकते हैं कि यह कैसी दिखती है? इस संबंध में जानकारी प्रा रूप है। यहां चित्र में ग्लोब की तीन छवियों को दिखाया गया है। जिसमें अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं को दर्शाया गया है। साथ ही तीसरे चित्र में प्रिथ्वी के अक्ष को दिखाया गया है। ग्लोब विभिन आकार एवं प्रकार के हो सकते है बड़े ग्लोब जो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं ले जाए जा सकते। ग्लोब पर देशों, महादूइपों तथा महासागरों को उनके सही आकार में दिखाया जाता है। पृत्वी के समान किसी गोले पर किसी बिंदू की स्थिती का वरणन करना कठिन है। अब प्रश्न यह उठता है कि इस पर किसी स्थान की स्थिती कैसे बताई जा सकती है। इसके लिए हमें कुछ बिंदूओं एवं रेखाओं के संदर्भ की आवश्यक्ता होती है। आप देखेंगे कि एक सुई ग्लोब में जुकी हुई अवस्था में स्थित होती है, जिसे अक्ष कहा जाता है। ग्लोब पर वे दो बिंदू जिनसे होकर सुई गुजरती है, उत्तर तथा दक्षन ध्रुव हैं। ग्लोब को इस सुई के चारो ओर प्रिथुई की भांती पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। लेकिन याद रखें, इन दोनों में एक अंतर है। प्रिथुई पर वास्ताओं में ऐसे कोई सुई नहीं होती है। यह अपने अक्ष पर चारो ओर घुमती है, जो एक कालपनिक रेखा है। एक अन्य कालपनिक रेखा भी ग्लोब को दो बराबर भागों में बाटती है। इसे विश्वत वृत्त कहा जाता है। प्रिथुई के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिन वाले आधे भाग को दक्षिनी गोलार्ध कहा जाता है। ये दोनों बराबर के आधे भाग होते हैं। इस प्रकार विश्वत वृत्त प्रित्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है, एवं यहाँ प्रित्वी पर विभिन्न स्थानों की स्थिती बताने का सबसे महत्वा पूर्ण संदर्भ बिंदु है। विश्वत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर वृत्तों को अक्षांश या समानांतर रेखाएं कहा चाता है अक्षांशों को अंश में मापा जाता है विश्वत वृत्त शुन्य अंश अक्षांश को दर्शाती है चूकि विश्वत वृत्य से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृत्वी के चारों ओर के वृत्य का एक चौथाई है अतह इसका माप होगा 360 अंच का 1 बटा 4 यानि 90 अंच इस प्रकार 90 अंच उत्तरी अक्षांच उत्तर ध्रुफ को दर्शाता है तथा 90 अंच दक्षिनी अक्षांच दक्षिनी ध्रुफ को इस प्रिष्ठ पर चित्र 2.2 दिया गया है जिसमें प्रिथ्वी के अक्षांशों के विशे में दिखाया गया है इस चित्र पर विश्वत वृत्य को दर्शाया गया है साथी विश्वत वृत्त से उत्तर की ओर उत्तर धुफ तक समानांतर रेखाओं को भी दर्शाया गया है साथी विश्वत वृत्त से दक्षिन की ओर स्थित समानांतर रेखाओं को भी दर्शाया गया है इस प्रकार विश्वत वृत्त के उत्तर की सभी समानांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है तथा विश्वत वृत्त के दक्षिन स्थित सभी समानांतर रेखाओं को दक्षिनी अक्षांश कहा जाता है इसलिए प्रत्यक अक्षांच के मान के साथ उसकी दिशा यानी उत्तर या दक्षिन को भी लिखा जाता है समाने तह इसे उ या द अक्षर से व्यक्त किया जाता है उदाहरण के लिए महाराष्ट्र में चंद्रपुर एवं ब्राजील दक्षिन अमेरिका में बेलो होरिजोंटे दोनों एक ही अक्षांच 20 अंश पर स्थित हैं लेकिन चंद्रपुर विश्वत वृत्त के 20 अंश उत्तर में एवं बेलो होरिजोंटे विश्वत वृत्त के 20 अंश दक्षन में स्थित है। इसलिए हम कहते हैं चंद्रपुर 20 डिग्री उत्तर अक्षांश पर तथा बेलो होरिजोंटे 20 डिग्री दक्षिन अक्षांश पर स्थित हैं। चित्र 2.2 से स्पष्ट है कि जैसे जैसे हम विश्वत वृत्त से दूर जाते हैं, अक्षांशों का आकार घटता जाता है। दिग्री उत्तर तथा दक्षिन ध्रुव 90 डिग्री दक्षिन के अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश अर्थात समानांतर रेखाएं और भी हैं। ये हैं इस प्रिष्ठ पर चित्र दो दशमलफ तीन में महत्वपूर्ण अक्षांश एवं तापकटिबंध दर्शाय गए हैं। पहला उत्तरी गोलार्ध में करक रेखा साढ़े 23 डिग्री उत्तर। दूसरा दक्षिनी गोलार्ध में मकर रेखा साढ़े 23 डिग्री दक्षिन। तीसरा विश्वत वरित्त के साढ़े 66 डिग्री उत्तर में उत्तर ध्रुवरित। चौथा, विश्वत रेखा के साढ़े च्यासट डिगरी दक्षिन में दक्षिन ध्रुवरित प्रिथुई के ताप कटी बंध करक रेखा एवं मकर रेखा के बीच के सभी अक्षान्शों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक उपर होता है इसलिए इस क्षित्र में सबसे अधिक उश्मा प्राप्त होती है तथा इसे उश्ण कटी बंध कहा जाता है करक रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षान्श पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के उपर नहीं होता है ध्रुव की तरफ सूर्य की किरिणे तिर्ची होती जाती है इस प्रकार उत्तरी गोलार्द में करक रेखा एवं उत्तर ध्रुव व्रित तथा दक्षिनी गोलार्द में मकर रेखा एवं दक्षिन ध्रुव व्रित के बीच वाले क्षित्र का तापमान मध्यम रहता है इसलिए इन्हें शीतोशन कटी बंध कहा जाता है उत्तरी गुलार्ध में उत्तर धुरुव वृत एवं उत्तरी धुरुव तथा दक्षिनी गुलार्ध में दक्षिन धुरुव वृत एवं दक्षिनी धुरुव के बीच के क्षेत्र में थंड बहुत होती है क्योंकि यहां सूर्य क्षितित से ज्यादा उपर नहीं आ पाता है इसलिए ये शीत कटी बंध कहलाते हैं देशांतर क्या है? किसी स्थान की स्थिती को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवशकता भी होती है आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीब एवं हिंद महासागर में स्थित मौरिशस द्वीब एक ही अक्षांश 20 डिग्री दक्षिन पर स्थित है उनकी सही स्थिती जानने के लिए यहां पता करना होगा कि उत्तर धुफ को दक्षिन द्रुफ से जोडने वाली संदर्भरेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है इन संदर्भरेखाओं को देशांतरिय याम्य योत्तर कहते हैं तथा उनके बीच की दूरी को देशांतर के अंशों में मापा जाता है प्रतेक अंश को मिनट में तथा मिनट को सेकंड में विभाजित किया जाता है ये अर्धवरित्त हैं तथा उनके बीच की दूरी धुरुवों की तरफ बढ़ने पर घटती जाती है एवं धुरुवों पर शुन्य हो जाती है जहां सभी देशांतरिय याम्ययोतर आपस में मिलती है अक्षांश या समानांतर रेखाओं से भिन सभी देशांतरिय याम्ययोतरों की लंबाई समान होती है इसलिए इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन था तब सभी देशों ने निश्चय किया कि ग्रिनिच जहां ब्रिटिश राज की अवेध शाला स्थित है से गुजरने वाली याम योत्तर से पूर्व और पश्चिम की ओर गिंती शुरू की जाए इस याम योत्तर को प्रमुख याम योत्तर कहते हैं इसका मान शुन्य डिग्री देशांतर है तथा यहां से हम 180 डिग्री पूर्व या 180 डिग्री पश्चिम तक गड़ना करते हैं प्रमुख याम्योत्तर तथा 180 डिग्री याम्योत्तर मिलकर पृत्वी को दो समान भागों पूर्वी गोलार्ध एवं पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करती हैं इसलिए किसी स्थान के देशांतर के आगे पूर्व के लिए अक्षर पू तथा पश्चिम के लिए अक्षर पा का उप्योग करते हैं यह जानना रोचक होगा कि 180 डिग्री पूर्व और 180 डिग्री पश्चिम याम्योतर एक ही रेखा परिस्थित हैं अब ग्लोब पर अक्षांश यानी समानांतर रेखाऊं एवं देशांतरिय याम्योतरों के द्वारा बनी ग्रिड को देखो इस प्रिष्ठ पर चित्र 2.6 में ग्लोब पर ऐसी ही ग्रिड को दर्शाया गया है अगर आपको किसी स्थान के अक्षांश एवं देशांतर की सही जानकारी हो तो ग्लोब पर आप उस स्थान का पता आसानी से लगा सकते हैं उदाहरण के लिए असम में धुबरी 26 डिगरी उत्तर अक्षांश एवं 90 डिगरी पूर्व देशांतर पर स्थित है अब उस बिंदु को देखें जहां ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं यह बिंदु धुबरी की सही स्थिती होगा इसको समझने के लिए कागस पर समान दोरी वाली क्षैतिज तथा उर्धवा धर रेखाएं खीचिए जैसा की अगले प्रिष्ठ पर मौजूद चित्र दो दशमलव साथ में दर्शाया गया है उर्धवा धर रेखाओं को संख्या एक दो तीन चार से तथा क्षैतिज रेखाओं को का खा गा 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 अक्षरों से व्यक्त करें जिन बिंदूओं पर ये उर्धवा धर एवं क्षैतिज रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं वहां कुछ छोटे व्रित्त की चिए इन छोटे व्रित्तों को अ, ब, स, द, तथा ध नामों से व्यक्त कीजिए मान लीजिए कि उर्धवा धर रेखाएं पूर्व देशांतरों एवं क्षैतिज रेखाएं उत्तरी अक्षांशों को व्यक्त करती हैं अब आप देखेंगे कि व्रित्त अ, ख, डिग्री, उत्तरी अक्षांश, तथा एक डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित है अन्य वृत्तों की स्थिती ज्याद करें देशांतर और समय समय को मापने का सबसे अच्छा साधन प्रिथ्वी, चंद्रमा एवं ग्रहों की गति है सूर्योदय एवं सूर्यास्त प्रति दिन होता है अतह स्वाभाविक ही है कि यह पूरे विश्व में समय निर्धारण का सबसे अच्छा साधन है स्थानिय समय का अनुमान सूर्य के द्वारा बनने वाली परच्छाई से लगाया जा सकता है जो दोपहर में सबसे छोटी एवं सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है ग्रिनिच पर स्थित प्रमुख यामयोत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे उचे बिंदु पर होगा उस समय यामयोत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी चूँकि प्रिथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है अतहा वे स्थान जो ग्रिनिच के पूर्व में हैं, उनका समय ग्रिनिच समय से आगे होगा, तथा जो पश्चिम में हैं, उनका समय पीछे होगा, यहां पुनह चित्र दो दशमलव आठ को आप देख सकते हैं समय के अंतर की दर की गड़ना निम्नलिखित विधी से की जा सकती है, पृत्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूम जाती है, अर्थात वह एक घंटे में 15 डिग्री एवं 4 मिनट में 1 डिग्री घूमती है इस प्रकार जब ग्रिनिच में दो पहर के 12 बचते हैं, तब ग्रिनिच से 15 डिग्री पूर्व में समय होगा 15 गुणा 4 बराबर 60 मिनट, अर्थात ग्रिनिच के समय से 1 घंटा आगे अर्थात वहां दो पहर का एक बजा होगा लेकिन ग्रिनिच से 15 डिग्री पश्चिम का समय ग्रिनिच समय से 1 घंटा पीछे होगा, यानि वहां सुभा के 11 बचे होगे इसी प्रकार जब ग्रिनिच पर दोपहर के बारह बजे होंगे, उस समय 180 डिग्री पर मध्यरातरी होगी किसी भी स्थान पर जब सूर्य आकाश में अपने उच्चितम बिंदु पर होता है, दोपहर में उस समय घड़ी में दिन के बारह बजते हैं इस प्रकार घड़ी के द्वारा दिखाया गया समय उस स्थान का स्थानिय समय होगा आप देख सकते हैं कि दिये गए देशांतरिय या म्योत्तर पर सभी स्थानों का स्थानिय समय समय समान है हम मानक समय क्यों मानते हैं? अलग-अलग या मियुत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानिय समय में अंतर होता है। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतरों से होकर गुजरने वाली रेल गाडियों के लिए समय सारणी तयार करना कठिन होगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रू गढ़ के स्थानिय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा. इसलिए यहाँ आवशक है कि देश के मध्यभाग से होकर गुजरने वाली किसी याम्योत्तर के स्थानिय समय को देश का मानक समय माना जाए. इस याम्योत्तर रेखा के स्थानिय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है. भारत में 82 डिक्री पूर्व, अर्थात 82 डिक्री 30 मिनट पूर्व को मानक याम्योत्तर माना गया है इस याम्योत्तर के स्थानिय समय को पूरे देश का मानक समय माना जाता है इसे भारती या मानक समय के नाम से जाना जाता है इस प्रिष्ठ पर चित्र 2.9 में भारत के मान्चित्र पर भारत का मानक याम्योत्र दर्शाया गया है कबीर भुपाल के निकट एक छोटे से नगर में रहता है वह अपने मित्र आलोक से कहता है कि वो लोग आज रात्री में नहीं सो पाएंगे भारत एवं इंग्लैंड के बीच एक क्रिकेट मैच लंडन में दो बजे अपराहन में शुरू होगा अर्थाद भारत के समया नुसार मैच शाम के साढ़े साथ बजे शुरू होगा तथा देर रात्री में समाप्त होगा क्या आप जानते हैं कि भारत एवं इंग्लैंट के बीच समय में क्या अंतर है? भारत ग्रिनिच के पूर्व 82 डिगरी 30 मिनट पूर्व में स्थित है तथा यहां का समय ग्रिनिच समय से 5 घंटा 30 मिनट आगे है इसलिए जब लंदन में दो पहर के 2 बजे होंगे तब भारत में शाम के साढहे 7 बजे होंगे कुछ देशों का देशानतरिय विस्तार अधिक होता है जिसके कारण वहां एक से अधिक मानक समय अपनाए गये है उदाहरण के लिए रूस में 11 मानक समयों को अपनाया गया है प्रिथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्रों में बाटा गया है इस प्रकार प्रतीक समय क्षेत्र 15 डिगरी देशानतर तक के क्षेत्र को घेरता है